Hello the guys, this is your Aditya Pratap and welcome back to my YouTube channel Comfy Cars. It means best comfortable cars in your budget. तो दोस्तों ये हमारे channel की सबसे पहली वीडियो है और अगर आप channel पर नए आए हो तो उसको subscribe करके Bell icon daba do, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही videos lata रहता हूँ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसी पाँच upcoming cars के बारे में जो इस साल 2021 में लॉन्च होने वाली है। तो पहले नंबर पर आती है Hyundai i20 N Line। दोस्तों पिछले साल ही Hyundai ने अपनी i20 को लॉन्च किया था और उसका जो फेसलिफ्ट है मतलब वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया था और काफ़ी अच्छी सेलिंग्स i20 की अभी इंडियन मार्केट में चल रही है। और अभी भी Hyundai से खबर आई है कि वो अपने एन लाइन वाले मॉडल को भी इंडियन मार्केट में उतारने वाले हैं। दोस्तों उसकी स्पॉटेड इमेजेस आप देख सकते हो और इमेजेस से साफ-साफ दिख रहा है कि जो i20 अभी इंडियन मार्केट में चल रही है वैसा ही एक्सटीरियर डिज़ाइन आपको इस कार में भी देखने को मिलेगा। मतलब एन लाइन वाले मॉडल में भी आपको लुक्स में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। जो i20 में चल रहा है वही सेम लुक आपको एन लाइन वाले मॉडल में देखने को मिलेगा। हालांकि मैकेनिकल चेंजेस इसमें आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों इंटीरियर से बात करें तो फाइव सीटर हैचबैक आपको ये कार मिलती है। आपको काफ़ी बढ़िया इंटीरियर इसके अंदर मिल जाएगा। लेदर की आपको फिनिशिंग टच मिलेगी या फिर आपको डुअल टोन कलर्स में इसका डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। All new digital instrument console इसमें आपको देखने को मिलेगा। एनालॉग इसमें आपको नहीं मिलेगा। Fully digital instrument console multi colours के साथ इसमें आपको देखने को मिलेगा और सारे फंक्शंस आपको स्टीयरिंग व्हील में देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों इसमें आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों का ही ऑप्शन देखने को मिलेगा। बात करें दोस्तों इसके इंजन स्पेक्स की तो 1.2 लीटर इंजन के साथ ये कार आएगी। इसमें आपको टर्बो वेरिएंट भी मिल जाएगा और डीजल वेरिएंट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। अगर बात करें 1.2 लीटर टर्बो इंजन की तो उसमें आपको मिलता है 84 PS का पावर और 118 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क आपको इस कार में देखने को मिलेगा। और अगर आप थोड़ा हायर सेगमेंट के लेते हो तो उसमें आपको 100 PS तक का पावर भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर बात करें कि ये कार कब लॉन्च होने वाली है तो दो से तीन महीने बाद ही ये कार लॉन्च हो जाएगी। और अगर बात करें इसकी एक्स शोरूम प्राइस की तो छः लाख सत्तर हज़ार से इसका एक्स शोरूम प्राइस स्टार्ट होगा। दूसरे नंबर पर आती है टाटा एच बी एक्स। दोस्तों 2020 के ऑटो एक्सपो में इस कार को शोकेस किया था। हालांकि वहां पर आपको इस कार में काफ़ी सारे दंत तूफान देखने को मिल रहे थे, लेकिन ये सारे फीचर्स के साथ ये कार इंडियन मार्केट में नहीं आएगी। आपको यहाँ पर ऑफ रोड टायर दिख रहे होंगे, लेकिन ये इंडियन मार्केट में जब आएगी तो आपको नॉर्मल टायर देखने को मिलेंगे और ऊपर आपको ये लगेज कैरी करने वाला भी नहीं मिलेगा। आपको सिंपल कार देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप इसकी स्पॉटेड इमेजेस चेक कर सकते हो तो आपको पता लग जाएगा कि इसका एक्सटीरियर मतलब बाहर से लुक कैसा है। दोस्तों फ्रंट में आपको हैरियर से मिलता जुलता फ्रंट डिज़ाइन देखने को मिलेगा। बेस मॉडल में आपको हेलोजन हेडलाइट्स देखने को मिल सकती है, लेकिन अगर आप टॉप मॉडल लेते हो तो उसमें आपको एलॉय व्हील्स का ऑप्शन भी मिल जाएगा और आपको फुल एलईडी सेटअप देखने को मिलेगा। आपको पीछे एलईडी टेल लाइट मिलेगी। और अगर बात करें इंटीरियर की, दोस्तों ये सब फोर कॉम्पैक्ट एसयूवी है और इसको इसलिए उतारा जा रहा है ताकि ये निशान मैग्नाइट, किया सोनेट और रेनॉल्ट काइगर जैसी कार को टक्कर दे सके। और दोस्तों टाटा कार इन कार को आराम से टक्कर दे देगी, क्योंकि in terms of build quality Tata car हमेशा फाइव स्टार गेन करती है और ये कार भी मेरे हिसाब से 4.5 या 5 स्टार की सेफ्टी रेटिंग क्रॉस कर जाएगी। बात करें दोस्तों इंटीरियर की, तो हो सकता है कि जो इंटीरियर आपको टाटा अल्ट्रोज में देखने को मिलता है वही सेम इंटीरियर आपको इस कार में देखने को मिले। हालांकि उम्मीद की जा रही है कि जो इंजन आपको मिलेगा वो टाटा अल्ट्रोज से मिलता जुलता मिलेगा, मतलब 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन इसमें आपको देखने को मिलेगा, जो मैक्स पावर प्रोड्यूस करेगा 85 bhp की और 114 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क ये कार जनरेट करेगी। दोस्तों डीजल वेरिएंट की अभी इसमें कोई भी उम्मीद नहीं की जा रही है। हालांकि एक और उम्मीद ये की जा रही है कि इसमें आपको पेट्रोल वेरिएंट देखने को मिलेगा और आपको इलेक्ट्रिक मॉडल भी देखने को मिल सकता है। बात करें दोस्तों इस कार के एक्सपेक्टेड प्राइस की, तो इसका एक्सपेक्टेड प्राइस रहेगा 5 लाख रुपए। और बात करें कब ये कार इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाली है, तो अप्रैल 2020 में आपको ये कार कंफर्म इंडियन मार्केट में देखने को मिल जाएगी। हालांकि आप कमेंट बॉक्स पर बताओ कि अगर Tata H B X Indian market में लॉन्च होती है तो आप इसको लेना पसंद करोगे कि नहीं। तीसरे नंबर पर आती है महिंद्रा XUV 500। दोस्तों 2011 में इसका सबसे पहला मॉडल लॉन्च हुआ था और अभी तक तकरीबन 10 साल हो गए हैं आपको यही मॉडल इंडियन मार्केट में देखने को मिलता है। लेकिन इन टर्म्स ऑफ फीचर्स की बात करें तो इसके प्राइस सेगमेंट में अभी तक ऐसी कोई भी कार नहीं है जो इसको फीचर्स में टक्कर दे सके। यहाँ तक कि टाटा हैरियर जैसी कार भी महिंद्रा के फीचर्स को तोड़ नहीं दे सकती है। हालांकि दोस्तों अगर बात करें लुक्स की तो 2021 के मॉडल में आपको काफ़ी बड़ा चेंज देखने को मिलेगा, मतलब पूरा ही लुक्स इस कार का चेंज कर दिया गया है। यहाँ पर आप इसकी स्पॉटेड इमेजेस देख सकते हो, काफ़ी बढ़िया लुक इस कार में आपको देखने को मिलेगा। मतलब जो एक परफेक्ट लुक आपको एक एसयूवी में मिलना चाहिए आपको वो इस कार में मिल जाएगा। पहले आपको छोटी सनरूफ मिलती थी, लेकिन अब इसमें आपको बिग मैसिव सनरूफ देखने को मिलती है। दोस्तों बात करें इसके टायर्स की तो इसमें आपको 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे। और बात करें दोस्तों इसके लुक्स की तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स का फुल सेटअप देखने को मिलेगा और आपको प्रोजेक्टर लैंप्स भी इस कार में देखने को मिलेंगे और नीचे आपको प्रोजेक्टर फॉग लैंप मिलेंगे। पीछे आपको एलईडी टेल लाइट्स मिलेगी और इंडिकेटर्स भी इसमें आपको एलईडी मिलेंगे। हालांकि अभी के मॉडल में आपको ऑटोमेटिक मतलब डिक्की नहीं खुलती है, लेकिन जब ये कार लॉन्च होगी तो इसमें आपको स्विचेबल ऑटोमेटिक डिक्की देखने को मिलेगी। जैसे ही आप बटन प्रेस करोगे डिक्की ओपन हो जाएगी और आप बटन प्रेस करोगे डिक्की अपने आप डाउन हो जाएगी। आपको अपनी तरफ से कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाना पड़ेगा। फीचर्स में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस करेगी महिंद्रा, आपको और भी अच्छे अच्छे फीचर्स इस कार में लेकर आने वाली है। इंटीरियर की बात करें तो सेवन सीटर में ये कार आएगी और काफ़ी बढ़िया स्पेस आपको इस कार में देखने को मिलेगा। और कंफर्ट के मामले में महिंद्रा काफ़ी बढ़िया कंफर्ट आपको अफोर्ड कर देती है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें दोस्तों तो महिंद्रा की बिल्ड क्वालिटी इतनी बुरी नहीं है, आपको काफ़ी बढ़िया बिल्ड क्वालिटी मिल जाएगी। पैसेंजर सीट्स भी आपको इसमें इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल मिलेगी और को पैसेंजर सीट भी इसमें आपको इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल देखने को मिलेगी। और अगर बात करें इंजन की तो इसमें आपको 2.2 लीटर का डीजल इंजन मिलेगा और 2 लीटर्स का टर्बो पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा। एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो इंजन आपको थार में देखने को मिलता है, वही सेम इंजन इस कार में आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों 190 bhp की इसमें आपको पावर मिलेगी और टॉर्क अभी तक इसका रिवील नहीं किया गया है। दोस्तों, बात करें इस कार के प्राइस की तो इसका एक्सपेक्टेड प्राइस किया जा रहा है 16 लाख रुपीज़ और टॉप वेरिएंट तक जाएगी ये कम से कम 22 से 23 लाख रुपए तक। और बात करें इसके लॉन्च की तो इसका लॉन्च एक्सपेक्ट किया जा रहा है जून जुलाई तक में ये कार कंफर्म इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएगी। हालाँकि आप कमेंट बॉक्स पर बताओ कि आपको इस कार का लुक्स कैसा लग रहा है। मुझे इस कार का लुक डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा पसंद है और मुझे एक्स यू वी फाइव भी काफ़ी ज़्यादा पसंद है। फोर्थ नंबर पर आती है M G Z S petrol. दोस्तों, अभी ये कार आपको इंडियन मार्केट में इलेक्ट्रिक वर्जन में देखने को मिलती है, मतलब इलेक्ट्रिक मॉडल में आपको ये कार इंडियन मार्केट में अवेलेबल होती है। लेकिन अब एम जी प्लान कर रहा है कि वो पेट्रोल वेरिएंट में भी इस कार को इंडियन मार्केट में उतारेगा। दोस्तों, लुक्स में कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। जो लुक आपको इलेक्ट्रिक वेरिएंट में देखने को मिलता है वही लुक्स के साथ आपको पेट्रोल वेरिएंट देखने को मिलेगा। बात करें दोस्तों इसके इंजन की तो उसमें आपको 1.3 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन मिलेगा जो मैक्स पावर प्रोड्यूस करेगा 97 bhp की और मैक्स टॉर्क जनरेट करेगा 132 न्यूटन मीटर का। डीजल वेरिएंट आपको इस कार में शायद ही अवेलेबल होगा। दोस्तों, बात करें फ्रंट लुक की तो फ्रंट में आपको काफ़ी बढ़िया लुक मिल जाता है। आपको फुल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलेगा और प्रोजेक्टर हेडलैम्प इस कार में देखने को मिलेंगे। पीछे आपको एलईडी टेल लाइट का सेटअप मिलेगा और आपको स्पॉइलर भी इस कार में देखने को मिल सकता है। टायर्स की बात करें तो 17 इंचेस के एलॉय व्हील्स इस कार में आपको देखने को मिलेंगे। और अगर इंटीरियर की बात किया जाए तो जो इंटीरियर आपको ZS वेरिएंट में मिलता है, इलेक्ट्रिक वेरिएंट में मिलता है, वही सेम इंटीरियर के साथ ये कार आपको अवेलेबल होगी। सारे फंक्शंस इस कार में आपको मिल जाएंगे। डोर पर आपको पावर विंडोज़ के एडजस्टेबल बटन मिल जाएंगे। आपको ड्राइवर सीट में फुल इलेक्ट्रिक सीट एडजस्टेबल मिलेगा और को पैसेंजर सीट में भी आपको इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल देखने को मिलेगा। और पीछे आपको काफ़ी अच्छा कंफर्ट और स्पेस देखने को मिल जाएगा और अंडर थाई सपोर्ट भी आपको काफ़ी बढ़िया इस कार में देखने को मिल जाएगा। और इसमें आपको आर्म रेस्ट और कप होल्डर भी मिल जाएगा। बूट स्पेस की बात करें तो 421 लीटर का बूट स्पेस इस कार में आपको देखने को मिलेगा। और अगर बात करें इसकी प्राइस की तो 9 लाख इसका एक्सपेक्टेड प्राइस है और लॉन्च डेट अभी इसकी कोई भी रिवील नहीं की गई है। लेकिन जैसे ही इसकी कोई लॉन्च डेट आती है तो मैं अपने चैनल पर ज़रूर लेकर आऊँगा। लेकिन उम्मीद पूरी है कि 2021 में ही ये कार लॉन्च हो जाएगी, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने इस कार को स्पॉट किया है और आप इसकी इमेजेस यहाँ देख सकते हो। आखिरी पाँचवें नंबर की कार है वॉल्क्सवैगन पोलो। दोस्तों, इस कार में आपको शायद ही ज़्यादा चेंजेस देखने को मिले, मतलब जो लुक अभी तक चलता आ रहा है वही सेम लुक आपको 2021 में देखने को मिलेगा। हालांकि न्यू कलर्स के साथ कंपनी इस कार को लेकर आने वाली है और ऊपर आपको बिग पैरानॉमिक सनरूफ देखने को मिलेगा। दोस्तों, बात करें इसके फ्रंट लुक की तो सामने आपको प्रोजेक्टर हेडलाइट्स देखने को मिलेंगी।
फुली एलईडी इंडिकेटर्स आपको मिलेगा और नीचे आपको प्रोजेक्टर फॉग लैंप मिलेंगे। और जो बेस मॉडल है उसमें आपको शायद हेलोजन हेडलैम्प देखने को मिलेगा, लेकिन टॉप ऑफ द लाइन में आपको फुली एलईडी का सेटअप देखने को मिलेगा और प्रोजेक्टर्स का सेटअप देखने को मिलेगा। बात करें इंटीरियर की तो दोस्तों डुअल टोन में आपको इंटीरियर देखने को मिल सकता है। फुल लेदर की सीट इसमें आपको देखने को मिलेगी। फाइव सीटर के साथ ये कार आती है। इसमें आपको आर्म रेस्ट और कप होल्डर जैसे फीचर्स भी मिल जाते हैं। एसी भी इस कार में आपको काफ़ी बढ़िया और इम्प्रूव्ड देखने को मिल जाएगा। बूट स्पेस की बात करें तो 321 लीटर्स तक की इसमें आपको बूट कैपेसिटी मिल जाती है और ऑटोमेटिक इसमें आपको डिक्की देखने को मिलेगी। हालांकि स्टीयरिंग व्हील पर आपको सारे बेसिक इंडिकेटर्स और स्विचेस मिल जाएंगे और आपको इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी फुली डिजिटल देखने को मिलेगा। एनालॉग इसमें आपको अब देखने को शायद ही मिलेगा। दोस्तों बात करें इसके एक्सपेक्टेड प्राइस की तो छः लाख रुपए इसका एक्सपेक्टेड प्राइस रहेगा। और दोस्तों B S six compliant engine के साथ ये कार आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगी और चार से पाँच महीने के अंदर वॉल्क्सवैगन अपने न्यू पोलो का फेसलिफ्ट इंडियन मार्केट में लॉन्च कर देगी।